इस वक्त की बड़ी घटना सामने आई है जहां एक होटल ला इंपीरियों में आग लगने से वहां के मैनेजर की दम खुटने से मौकी पर ही दर्दनाग मौत हो गई बताये गया है कि दो दिन पहले ही मैनेजर ने होटल में जौनिंग किया था 6 दिसंबर को होटल मेरी ओपनिंग भी होनी थी वहीं ये दर्दनाग हासा होने के बाद सबके होश उड़ गए हैं इलाके में दहशत का माहौल बन गया है ये हासा आज सुभा का बताया जा रहा है जहां मैनेजर ने आग भुजाने का प्रियास लगातार किया और अपनी जान की परवा ना करते हुए वे लगातार आग भुजाते रहे लिकिन अचानक आग ने विक्राल रूप धारण कर लिया और धुए के कारण उनकी दम खुटने और आग की चपेट में आने से मौत हो गई वही सूचना पर पुलिस मौके पर पहुंची और दमकल की टीम ने आग पर काबू बाया और मैनेजर के शफ को पोस्मार्टम के लिए भीज दिया गया वही पुलिस की जाँच में अभी तक आग लगने का सही कारण इस पश्ट नहीं हुआ है ये मामला थाना बना देवी छेदर के होली चौक इस्तितला इंपीरियो होटल का है जहां परिवाद ने पहुँचकर होटल पला परवाही का आरोप लगाते हुए मामली को पुलिस की सुपोर्ट कर दिया है देखे ये दर्दनाग हासी के खास रिपोर्ट और लगने कारण क्या है वो जलाई नहीं कोई चोट नहीं कोई कूष नहीं है कि साजी सही हुआ है कि अपादे हिए सोब करें हमें तो साधे लग रही है अब और नहीं कहां पर होटल ही होटल रहूरपुरी में इसको होटल को रहा है यह गुफ्टा जी की नाम से है लेंप लिए अगरी तो दो दन पहले यह आया है क्या नाम तर्मेश अग्रवाद कहां के रहने वाले यह रहती तो यहां का नाम है रमिश व्यार कालानु की पास अब क्या तैरी देंगे जब वहीं चला गया तो होना कुछ नहीं है कि रिद्र समात्र नाम मेरा है हम से हमें दूरे से पता चला तो फस्ट प्रो पर आके देखा तो हाँ पे जल चुका था सारा कुछ जी ने ने काउंटर से अगनल लगे हुए है होटल लाइम पीडियो में हाँ एक कर्मचारे की मुथ हुए है दर्मगोटनी से क्या नाम उसका धर्वेश नाम में उसका है यह लाइम पेरियो होटल है इसके फर्स्ट पर आग लगने की सुछन सब्सक्राइब प्राप विप हम लोगों ने लेखा आए यह पता कराया जा रहा है कि आग लगी कैसे साट सर्किट है या कोई अट वजा है इसमें प्रिस चांद भी निकर रही है जो भी पत्रोंगे सामने आएं बताया जाए ऐसी है आप डेट के लिए आप देखते रहिए एटी न्यूस इंडिया चाहिए हमारे चैनल को लाइक शियर सब्सक्राइब करना ना भूले